हेलो फ्रेंड, आप सबका हमारे YouTube channel Ray coaching centre में हार्दिक हार्दिक अभिनंदन है। अगर आप हमारे इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो कृपया कर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बगल में जो बेल आइकन है उसको अवश्य दबा दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक सबसे शीघ्र पहुंच सके। आज हम MCQ ADAPTION PACKAGE के अंतर्गत CLASS 10 के ज्योग्राफी के प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं। अतः आप सभी दर्शकगणों से अनुरोध है, कृपया कर इस वीडियो के अंत तक तो अवश्य बना रहें ताकि ये वीडियो आपके लिए मददगार साबित हो सके। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, संसाधनों के सृजन और विकास में आपके विद्यालय की भूमिका को सर्वोत्तम रूप से इस प्रकार वर्णित किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है उसका जो सही उत्तर होगा वो आपका सी होगा, यानी कि यह मानव संसाधन के विकास का कारण बनता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दो नंबर, प्राकृतिक संसाधनों के सतत उपयोग के लिए आमतौर पर निम्नलिखित में से कौन सा उपाय नहीं अपनाया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा विवेकपूर्ण और कम उपयोग, यानी दो का ए नंबर। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सहभागी वन संरक्षण का एक उदाहरण है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो आपका सी नंबर, सामाजिक वानिकी। चार नंबर देखिएगा, लेटराइट मिट्टी की मुख्य फसल है। तो आखिर लेटराइट मिट्टी में कौन सा फसल ज़्यादा होता है? तो उसका जो सही उत्तर है वह है डी नंबर, मूंगफली। पाँच नंबर, निम्नलिखित में से किसे बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का मुख्य उद्देश्य नहीं माना जाता है? बहुउद्देशीय यानी एक नदी का विभिन्न तौर पर उपयोग किया जाना, ये बहुउद्देशीय होता है, उनका बहुत सारा उद्देश्य होना उस नदी का। तो यहाँ पर बताया गया कि उसका मुख्य उद्देश्य नहीं माना जाता है, तो जल प्रदूषण को नियंत्रित करना, यानी सी नंबर।
आगे चलते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा एक अधात्विक खनिज का उदाहरण है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो आपका कोयला होगा। सात नंबर देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा के गैर पारंपरिक जैविक स्रोत का उदाहरण है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो आपका बी नंबर, पशु मलमूत्र। अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया कर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक अवश्य कीजिए, जिससे हम सभी मोटिवेट हो सके। आगे चलते हैं। एट नंबर, एक उद्योग जो आमतौर पर पूर्वी से पश्चिम भारत में स्थान परिवर्तन से गुजरा है वह है, तो वह है हमारा सी नंबर, लोहा और इस्पात उद्योग। नौ नंबर देखिएगा, निम्नलिखित में से दो स्थान भारत में सबसे लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग से जुड़े हैं। तो कौन से दो स्थान हैं? तो दो स्थान हैं वाराणसी और कन्याकुमारी, यानी बी नंबर ऑप्शन। दस नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग है जो भारत के विभाजन से पहले, भारत के विभाजन से सबसे अधिक प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित था? यानी भारत के विभाजन से सबसे अधिक जिसको प्रभाव पड़ा वो हमारा जूट उद्योग है। आगे देखते हैं ग्यारह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा वाहन परिवहन का सबसे पर्यावरण अनुकूल साधन है? तो ए नंबर जो होगा आपका, ये मैनुअल रूप से संचालित नाव। बारह नंबर देखिए, यदि आप भारत में कॉफ़ी के बागान में, कहाँ पर है? कॉफ़ी के बागान में, तो आपको अवश्य होना चाहिए क्या? तो दक्षिण भारत में। बारह का ए ऑप्शन सही है आपका। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा कथन है जो ऊर्जा के गैर पारंपरिक स्रोतों के लिए लागू नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो ए नंबर, इसके स्रोत प्रवाह संसाधन या नवीकरणीय संसाधन है, यानी तेरह का ए। चौदह नंबर देखिएगा, आधिकारिक तौर पर संचार वह माध्यम है जो हाल के वर्षों में भारत में विस्तार के कारण बंद हो गया था, आधुनिक और सस्ते विकल्प का उपयोग है। तो इसका जो सही उत्तर होगा टेलीग्राम।
पंद्रह नंबर देखिए, तमिलनाडु के कोयम्बटूर दक्षिण भारत का सबसे बड़ा सूती कपड़ा उद्योग है। निम्नलिखित में से कौन इस उद्योग के विकास के लिए जिम्मेदार नहीं है? तो उसका जो हमारा सही उत्तर होगा वो कम विकसित परिवहन और संचार प्रणाली। सोलह नंबर, वाटर शेड प्रबंधन का मुख्य उद्देश्य है। तो इसका सही जो उत्तर होगा वो बी नंबर, शुष्क मौसम के दौरान पानी की आपूर्ति करना। यहाँ सत्रह नंबर देखिए कि वर्ष 2015 से 16 के लिए फसल उत्पादन जो है मिलियन टन का आंकड़ा नीचे की तालिका में दिया गया है। आंकड़ों को प्रदर्शित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा दंड आरेख सबसे उपयुक्त है? एक तरफ आप देखिएगा फसल का नाम दिया गया है, दूसरी तरफ उसका प्रोडक्शन दिया गया है, यानी टन में दिया गया है कि कितना टन, यानी गेहूं नाइन बानवे है, मक्का बाईस, दलहन सोलह और तिलहन जो है पच्चीस है। इसका जो सही उत्तर होगा वो आपका बी नंबर। क्यों? क्योंकि गेहूं सबसे ज़्यादा है। उसके बाद जिसका बारी आता है तो देखिएगा सबसे ज़्यादा जो है गेहूं, उसके बाद आपका है पच्चीस तिलहन, जो किनारे में थोड़ा सा ऊंचा दिखाई दे रहा है बी नंबर में देखिएगा। फिर उसके बाद है मक्का, फिर उसके बाद है दलहन, यानी बी ऑप्शन हमारा एकदम करेक्ट सही है। आगे देखते हैं हम लोग, रेशेदार फसल पैदा करने वाले एक क्षेत्र और एक रोपण फसल को निम्नलिखित रूपरेखा मानचित्र में दिखाया गया है। दो फसल का नाम बतलाना है, ठीक। तो ये दो फसल का नाम जो होगा ये मानचित्र है, और ये दो फसल का जो नाम होगा वो है हमारा कपास और चाय, डी नंबर। तो आप सभी दर्शकगणों से अनुरोध है, अगर अभी तक आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो कृपया कर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल बटन को दबा दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और thanks for watching Ray coaching centre videos. अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो अवश्य सब्सक्राइब करें इस चैनल को तथा इस वीडियो को भी शेयर करें।
अपने दोस्तों में, ताकि उनको भी ये बेनिफिट प्राप्त हो सके। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।